नारद जी ने है ना भक्ति सूत्र में लिखा है, यज ज्ञात्वा मत्तो भवति स्तब्धो भवति, यज ज्ञात्वा मत्तो भवति स्तब्धो भवति आत्मा रामो भवति। नारद जी कहते हैं बस आप विचार करो, जान लो, परमात्मा को याद करो, फिर आपको और कुछ भी पाने की इच्छा नहीं रहती। नारद जी कहते हैं आप तृप्त हो जाओगे, फिर क्या चिंता, बेपरवाह। आपका मन उस अनिर्वचनीय अखंड आनंद से भर जाता है, रोम रोम भर जाता है, मन भर जाता है। श्री जी ने इसीलिए कहा तहां है तेरो करार। उस आनंद को पाने के लिए आप सत्संग करो, प्रयास करो। संसारी जीवन में क्यों ना हो, साधु जीवन में क्यों ना हो, हम संसार के लिए कितना परिश्रम करते हैं बताइए, कितना पुरुषार्थ करते हैं, कितना परिश्रम करते हैं। संसार को रिझाने के लिए हम लोग कितना प्रयास करते हैं, हैं? सांसारिक संबंधों का निर्वाह करने में हम कितना मडराते रहते हैं। कबीरदास जी कहते हैं ना, दो पाटन के बीच में साबुत बचा न कोई। ये जीव यहीं पीसा जा रहा है, संसार में पीसा जा रहा है। हुँ? कोलू के बेल की तरह परिश्रम कर रहे हैं, किसके लिए? संसार साधने के लिए, संसार के लिए। फिर भी संसार सत्ता नहीं। इसीलिए संसार को देखो, हुँ? दुनिया देख तू आप संवार, ये श्रीमत तारतम वाणी में लिखा है। झूठे रीति रिवाजों को देखो आप, संसारिक झूठी रीति रिवाजों को, और खुद को संभालो। सुंदर साथ जी, अंत में तो सब गमाना पड़ेगा, गांठ की पूंजी थोड़ी साथ में जाएगी, माथा पकड़कर रोना ही पड़ेगा। यही संसार की गति है। तो श्री जी कहते हैं दुनिया देख, दुनिया रो रही है देख, हम्म दुनिया देख आप संभाल, आप संसार में मत भूलो। हम सब जानते हैं, समझते हैं, फिर भी छूट नहीं पा रहे हैं ना। कारण क्या है? जीवन में व्यवहार ही मुख्य रूप से है। व्यवहार व्यापार तो है, लेकिन जीवन में धर्म संस्कार भी अति आवश्यक है। सत्य का विचार, परमात्मा, एक आत्मा धनी पहचानी, आत्मा परमात्मा के ऊपर विचार, चिंतन मनन ये होनी चाहिए, नहीं है। सत्य की और मन की गति नहीं है साथियों। तो हमारी चिंतन की गति उस ओर हो जाए तो हम अवश्य सत्य को अनुभव कर पाएंगे। बोलो प्राणनाथ प्यारे की प्रणाम।